जम्बो कश्मिर के उपर आजपाल मनोज सिनहा ने कहा अधिकतर लोगो को भ्रांती है कि गांधी जी के पास लौकी डिग्री थी। जबकि सच्चा ही है कि उनके पास कोई डिग्री नहीं थी इसके बावजुत बेरास्ट पिता बने। सिनहा के इस बयान पर कॉंग्रेस ने क कहा गोज से भजन करने वाले गांधी के चरित्रिक अप्या कर रहे हैं। अब सियासा शुरू हो गई है। ग्वालियर में एक सम्हारों में जम्मू कश्मिर के उपराश्पाल मनोज सिनहा ने कहा अधिकतर लों को भांती है कि गांधी जी के पास लौकी डिग्री थी। सच सिना के इस बयान के बाद कॉंगर्स ने मनुस सिना के बयान पर पलट वार किया। कॉंगर्स विरायक कॉनाल चौदरी ने का अशिक्षित लोग संगारनेक पदों पर बैठे हैं। यह लोग गोर से बंजन के कारण गांदी की चारित्रिक हर्त्या कर रहे हैं। गांदी ने लंदन यूनिवरसिटी से बैरिस्टर की डिगरी दी थी। अफरिका में प्रैक्टिस करते थे। उन्हें ब्रिटिश ने मान लिया। विष्ट ने मान लिया। 148 देशों में गांदी की प्रतिमाये हैं। लेकिन गोड़से को मानने वाले उन्हें अपना नहीं पा रहे हैं। कि देश में वो असिक्षित लोग जो संविधानिक पदों पे बैटे हुएं। सिर्फ गोड़से भंजन के कारत। वो आज देश के अंदर गांधी के विचारों की गांधी की चारीतरी खत्या करने में लगे हुएं। वो गांधी जो लंदन युनिवसिटी से बैरिस्टर के डिगरी करके अफरीका में प्रैक्टेस करते थे इस इंदुस्तान की आजादी के नायक थे। उन्हें ब्रेटिश न तो मान लिया। उस ब्रेटिश ने चर्चल के सामने उनकी मूर्ती लगा दी और विश्व ने उन्हें मान लिया। पर आज भी गोर्से के विचारों को मानने वाले लोग उनको अपना नहीं पा रहे हैं उनके खिलाफ अनरगल बाते और बयान करना चाहते हैं। अलकुल नहीं हमने तो अभी इन्वेस्ट किया है एलाइसी के न्यू जीवन शान्ति में जो हमें देगा डिफर्ड अन्यूर्टी मतलब कुछ साल बात से रेगुलर इंकम। एलाइसी के एन्यूटी प्लान्स दिद एन्यूटी ऑप्शन्स और नियमित इंकम पाने में फ्लेक्सिबिलिटी भी एलाइसी हर पल आपके साथ। वो खबरें जो आपके काम की हैं वो खबरें जो आपके लिए जरूरी हैं हर आम और खास से चुड़े मसली हैं हर मसले का सटीक पिशलेश हम करते हैं सत्यका अनुवेशा तखलनीूस आके हगत में आप देख रहे हैं तखलनीूस